आज के वीडियो में एक ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा शेयर करने वाली हूँ आपकी रूसी यानी dandruff को ख़त्म करने का। दोस्तों इस नुस्खे को ट्राई करोगे पहली बार में आपको फ़र्क नज़र आएगा और एक दो बार और ट्राई कर लोगे ना हंड्रेड परसेंट आपकी रूसी dandruff ख़त्म हो जाएगी। यार इस रूसी को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर ये जो रूसी है dandruff है, अगर ये ज़्यादा हो गया ना तो आपके बाल झड़ने भी शुरू हो जाएंगे। तो उसे जल्दी से कंट्रोल करो इस नुस्खे को ट्राई करके। तो चलो आपके टाइम को ना ख़राब करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। और आपको बता दें इस नुस्खे को बनाने में जो भी चीज़ों का इस्तेमाल किया है ना वो घर पे आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे और आपके एक भी रुपए खर्च नहीं होने वाले हैं। जी आप बिल्कुल फ्री है नुस्खा और फ़ायदेमंद भी है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। चलिए आप किस बात की देरी, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए ये डीआईवाई ये नुस्खा तैयार करते हैं। तो सबसे पहले इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी कपूर की। यहाँ पे मैंने कपूर की दो टैबलेट ली है। आपके पास कोई भी कपूर है आप ले सकते हैं, मात्रा आपको इतनी ही रख, रखनी है लगभग। दोस्तों कपूर में ना anti fungal, anti inflammatory, anti bacterial गुण होते हैं और ये जो रूसी है ना ये एक तरह का फंगल है, एक तरह का बैक्टीरिया है, इसे ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये थोड़ा सा भी हो गया ना आपके स्कैल्प पर तो ये बढ़ता जाएगा और पूरे स्कैल्प को कवर करेगा। तो इस फंगल को हटाना है तो कपूर का इस्तेमाल करना है। कपूर को तोड़कर आप एकदम सा पाउडर बना लीजिए। उसके बाद अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे नारियल का तेल। दोस्तों यहाँ पे आपको नारियल का तेल ऐड करना है और कोई भी तेल ऐड नहीं करना है। नारियल के तेल में भी कुछ ऐसे गुण होते हैं जो बैक्टीरिया यानी फंगल को ख़त्म करते हैं, तो आपको यहाँ पर नारियल का तेल का इस्तेमाल करना है। दोस्तों इतना नारियल का तेल लेना है जितना कि आप ऑयलिंग में इस्तेमाल करते हैं एक बार। तो मैंने यहाँ पे लगभग दो चम्मच नारियल का तेल ले लिया है। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ नींबू का रस। आपको एक से दो चम्मच नींबू का रस ऐड करना है। दोस्तों नींबू के रस में पाँच से छः परसेंट तक एसिडिक एसिड पाया जाता है जो संक्रमण और फंगल को दूर करने में मददगार होता है। तो आपको नींबू का रस ऐड करना है। अब लास्ट में इसमें ऐड करने वाली हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड करो चाहे तो नहीं ऐड करो। दोस्तों मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक बड़ा ढक्कन डिटॉल का। जी हाँ, डिटॉल एंटीबैक्टीरियल होता है, बैक्टीरिया को किल करता है और फंगल को दूर करता है। और, और रूसी एक तरह का फंगल है, एक तरह का बैक्टीरिया है और अगर आपके सर पे बहुत ज़्यादा रूसी हो गई है तो आपको डिटॉल ऐड करके लगाना होगा, ठीक है। डिटॉल ऐड करके हम लोग इस ये जो नुस्खा है इसको तैयार करेंगे, ठीक है। उसके बाद अपने बालों पे अप्लाई करेंगे। हम लोग कोशिश करेंगे जितना भी हमारी स्कैल्प है ना, स्कैल्प पर अच्छी तरह से इसे लगाएंगे, ठीक है। आप चाहो तो इसे बालों पे भी लगा सकते हो, क्योंकि बालों पे भी रूसी जो होती है वो बैठी हुई होती है, तो आप बालों पे भी लगाइए, पर स्कैल्प पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। इसके बाद आपको 30 मिनट के लिए छोड़ देना है। 30 मिनट बाद आपको हल्के हाथों से मसाज करना है, अपनी उंगलियों की उंगलियों से मसाज करना है ताकि जो रूसी है वो बाहर निकल जाए, ठीक है। स्कैल्प को छोड़ दे और उसके बाद आपको कोई भी एंटी dandruff शैम्पू से हेयर वॉश कर लेना है। दोस्तों इसके बाद देखेंगे कि बहुत जल्दी आपकी रूसी कंट्रोल में आ गई है। पहली बार में आपको फ़र्क नज़र आएगा। एंड हाँ, वीक में आप 3 टाइम यूज कर लोगे तो 100% आपको आराम मिलेगा। दोस्तों ये तो नुस्खा हो गया, आप इसे ट्राई करिए, आपको फ़ायदा होगा। लेकिन आप कोशिश करिए कि आपके बालों में रूसी का एक कण ना रह पाए। अगर रूसी का एक कण रह गया तो ये फिर से फैल जाएगी, क्योंकि ये फंगल है। तो इसे हटाना, जड़ से हटाना ज़रूरी है। दोस्तों जो भी हम कंघी या क्लैचर यूज यूज करते हैं ना, उनको भी साफ़ करते रहिए, क्योंकि कंघी क्लैचर वगैरह में भी रूसी का जो कण है वो मौजूद रहता है, वो बाद में भी आपके बालों में आ सकता है, तो साफ़ करिए उसको। एंड हाँ, अपने पर्सनल कंघा क्लैचर किसी के साथ शेयर मत करिए, शेयरिंग से भी dandruff बढ़ सकता है। तो दोस्तों इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। दोस्तों I hope ये जो आज का नुस्खा है आप लोग के लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो लाइक एंड शेयर करना। कोई भी सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूंगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताना। एंड कोई भी आप लोग की ऐसी कोई परेशानी है जिसका सोल्यूशन आप चाहते हैं मुझसे, तो वो परेशानी भी आप कमेंट्स बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, मैं ज़रूर इसका सोल्यूशन आप लोग के साथ शेयर करूंगी। दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करना एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।